हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे आटे के चावल के पेड़े। आपने बहुत तरह की मिठाइयाँ खाई होंगी, एक बार इसे भी ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए बनने में, बनने के बाद ये कितने सुंदर और स्वादिष्ट लग रहे हैं देखने से ही। और ये एकदम हेल्थ कॉन्शियस है, बिल्कुल एक चम्मच देसी घी से ये तैयार हो जाते हैं। इसके लिए मैंने चावल का पिसा हुआ आटा लिया है। आप घर चाहें तो घर में भी मिक्सी में पीस सकते हैं या बाज़ार से रेडीमेड भी ला सकते हैं। इसे बिना किसी घी के हमें पहले ऐसे सूखा ही भूनना है। भूनने का मतलब ये नहीं है कि इसका हमें कलर चेंज करना है, कलर बिल्कुल चेंज नहीं करना है, सिर्फ इसका कच्चापन थोड़ा हमें हटा देना है ताकि ये इसका कच्चापन दूर हो जाए। और उसके बाद पाँच सात मिनट भूनने के बाद इसे उतार लेंगे। और दो कप ये मैंने दूध लिया है, ये गाढ़ा दूध है, पहले से उबाला हुआ है, इसे फिर से एक बार उबाल लेंगे। और इसके बाद इसमें मैंने ये पौना कप चीनी डाली है, एक कप से थोड़ी सी कम। चीनी आप अपने स्वाद अनुसार घटा बढ़ा सकते हैं, अधिक मीठा खाते हैं तो अधिक खा ली डाल सकते हैं। इसमें कलर के लिए मैंने हल्दी रंग डाला है, दो चुटकी हल्दी डाली है। इसमें आप केसर का भी यूज़ कर सकते हैं कलर डालने के लिए। मैंने हल्दी और केसर दोनों ही डाल दिए हैं, जिससे दोनों का कलर इसमें आ जाएगा। अब चीनी और केसर को अच्छी तरह से मिला लेंगे। चीनी जब तक इसमें घुल जाएगी, इसके बाद हमने जो चावल का आटा भून के रखा है उसे भी हमें इसे ऐड, इसमें ऐड करना है। और इसमें हम एक चीज़ डालेंगे, इलायची का पाउडर। हरी इलायची के छिलके अलग करके उसके दानों को हम पीस लेंगे, पाउडर बना लेंगे और इसमें उसे भी डाल देंगे। छः सात इलायची का पाउडर काफ़ी होता है। इलायची कोई भी मीठी डिश में डालने से, खीर हो, कस्टर्ड हो, पूरे घर में इसकी खुशबू फैल जाती है कि आप कुछ मीठा बना रहे हैं किचन में। इसके बाद ये देखिए हमारी चीनी, केसर, हल्दी और इलायची पाउडर सब अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं। अब इसमें उबाल आ जाएगा जब, तब इसमें हम इस हमने जो आज चावल का आटा भून के रखा है उसे ऐड करेंगे। धीरे धीरे करके, थोड़ा थोड़ा करके हमें ऐड करते जाना है ताकि इसकी गुठलियाँ ना बने। अगर आपकी गुठलियाँ बन भी जाती हैं तो कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है। उसे आप स्पून की सहायता से अच्छी तरह से मिला लेंगे। ये थोड़ा थोड़ा करके मैं डाल रही हूँ, थोड़ा थोड़ा करके पूरा कप चावल का आटा हमें इसमें डाल देना है। घी जो एक चम्मच हमें यूज़ करना है वो एकदम लास्ट में, जब इसका आटा तैयार हो जाएगा अच्छी तरह, उसके बाद हम इसमें घी ऐड करेंगे। वो भी इसे चमक प्रदान करने के लिए, चमक देने के लिए।
और इसके जो पेड़े हैं, घी डालने से थोड़े अच्छी तरह से बॉल बन जाते हैं, नहीं तो बन, बनने में दिक्कत होती है। इसी तरह हम इसे पकाएँगे थोड़ा थोड़ा करके। बाकी का आटा भी डाल देंगे। पंद्रह बीस मिनट में ये मिठाई बनकर तैयार हो जाती है। बाकी का बचा हुआ भी आटा अब हमने डाल दिया है इसमें। और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। जैसा कि मैंने पहले आपको बताया, गुठलियाँ नहीं बननी चाहिए। अगर बन भी जाती हैं तो इसे स्पून की सहायता से अच्छी तरह से बीच में मिक्स करना है। ये इसी तरह मिक्स करते करते, पकाते पकाते मीडियम लो फ्लेम में रखना है इसे, मीडियम फ्लेम में ही रखना है। और पकाते पकाते ये मिश्रण जो हमारा है गाढ़ा होते जाएगा और गाढ़ा हो हो के फिर वो पैन को छोड़ देगा। उसके बाद इसमें लास्ट में घी डालकर और इसे हल्का ठंडा कर लेंगे जिससे कि हथेली में आ सके और फिर उसके हम पेड़े बना देंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अगर पहले से ही हैं तो मेरे वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा ताकि आने वाले और वीडियो भी आपको आसानी से मिल जाए। तो मैंने पूरी प्रोसेस आपको समझाई दी है, ऐसे ही धीरे धीरे ये मिश्रण धीरे धीरे कढ़ाई को छोड़ देगा पैन को और इसके बाद हम इसके पेड़े बना के उसमें आलमंड लगाकर या पिस्ता लगाकर इसे डेकोरेशन कर देंगे। एक चीज़ और हमें चाहिए डेसिकेटेड कोकोनट, यानी कि ये मैंने घी डाल दिया एक बड़ा चम्मच देसी घी और उसे भी इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। एक चीज़ जो जिसके बारे में मैं और बोल रही थी, एक चीज़ चाहिए हमें नारियल का बुरादा या डेसिकेटेड कोकोनट। वो आप सूखा नारियल घर में लाकर भी उसे बना सकते हैं, कद्दूकस करके बारीक बारीक, या फिर बाज़ार से बना बनाया भी ला सकते हैं। पेड़े जो इसके हैं उसे बनाकर नारियल में हमें रोल कर देने हैं ताकि नारियल उसके ऊपर कवर हो जाए। उससे इसका लुक भी बढ़िया आ जाता है और स्वाद में भी बढ़ोतरी हो जाती है। तो ये हमारा मिश्रण रेडी हो चुका है। अब इसे हल्का ठंडा करके, जब तक ये हथेली में आए उतना ठंडा करके इसके पेड़े बनाकर नारियल के बुरादा में लपेट कर उसके ऊपर आलमंड लगा देंगे तो हमारे पेड़े रेडी हो जाएँगे। Thanks for watching.